नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। CM Nitish ने Mahatma Gandhi और Lal Bahadur Shastri ji की जयंती पर कहा ये। BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा का question booklet जारी। जाति आधारित गणना की रिपोर्ट हुई जारी। के के पाठक पर बोले खान सर। मुथैया मुरलीधरन ने बताई किन दो टीमों के बीच होगी विश्व कप 2023 की फाइनल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। CM Nitish ने Mahatma Gandhi और Lal Bahadur Shastri ji की जयंती पर कहा ये आज यानी कि 2 अक्टूबर को सत्य अहिंसा का पाठ पढ़ाकर अंग्रेजों की नाक में दम करने वाले हमारे राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi और देश के पूर्व प्रधानमंत्री Lal Bahadur Shastri ji का जन्मदिन है। मालूम हो कि एक ओर जहां अंग्रेजों को भारत से खदेड़ने में Mahatma Gandhi की ओर से चलाए गए सत्याग्रह जन आंदोलन की बड़ी भूमिका बताई जाती है, तो वहीं दूसरी ओर भारत के स्वतंत्रता संग्राम में Lal Bahadur Shastri का भी महत्वपूर्ण योगदान बताया जाता है। ऐसे में उनके जयंती के अवसर पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा ट्वीट कर कहा गया है कि राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi जी को उनकी जयंती पर कोटि कोटि नमन। बापू के आदर्शों एवं उनके विचारों का अनुसरण का हमें संकल्प लेना चाहिए। हमें बापू के विचारों को आगे बढ़ाना है तथा नई पीढ़ी तक पहुंचाना है ताकि देश आगे बढ़े और समाज में भाईचारे और सद्भाव का माहौल रहे। और साथ ही पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय Lal Bahadur Shastri ji की जयंती पर उन्हें सादर नमन। सादगी और राष्ट्र प्रेम से भरे शास्त्री जी के जीवन से प्रेरणा लेकर राष्ट्रीय एकता को मजबूत बनाने का हमें संकल्प लेना चाहिए। बता दें कि आज CM Nitish और राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा Mahatma Gandhi और Lal Bahadur Shastri की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन भी किया गया। BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा का question booklet जारी। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा BPSC उनहत्तरवीं पीटी परीक्षा का एक सीरीज ए का क्वेश्चन पेपर जारी कर दिया गया है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जिन्होंने इस परीक्षा में भाग लिया था वो प्रश्न पत्र आयोग की वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मालूम हो कि इस परीक्षा के लिए करीब तीन लाख अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन किया गया था और इस परीक्षा के लिए पूरे राज्य में चार सौ अट्ठासी परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। वहीं इस परीक्षा के रिजल्ट को लेकर आयोग के सचिव रवि भूषण के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इसका रिजल्ट दिसंबर जनवरी तक जारी किया जा सकता है। मालूम हो कि इस बार परीक्षा में पेपर लीक या किसी प्रकार की गड़बड़ी जैसी किसी घटना की जानकारी सामने नहीं आई है। जाति आधारित गणना की रिपोर्ट हुई जारी। आज मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा गांधी जयंती के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बिहार में हुई जाति आधारित गणना की रिपोर्ट जारी कर दी गई है, जिसमें हिंदू की बिहार में कुल आबादी इक्यासी दशमलव नौ नौ आठ छह परसेंट बताई गई है, तो वहीं मुस्लिम की कुल आबादी सत्रह दशमलव सात शून्य आठ आठ परसेंट, ईसाई की शून्य दशमलव पाँच सात छह परसेंट, बौद्ध धर्म शून्य दशमलव शून्य आठ परसेंट और शून्य दशमलव शून्य शून्य एक छह प्रतिशत कोई धर्म नहीं है। वहीं बिहार की कुल आबादी में पिछड़ा वर्ग तीन करोड़ चौवन लाख तिरसठ हजार नौ सौ छत्तीस है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग में चार करोड़ सत्तर लाख अस्सी हजार पाँच सौ चौदह, अनुसूचित जाति वर्ग के दो करोड़ छप्पन लाख नवासी हजार आठ सौ बीस, अनुसूचित जनजाति वर्ग के इक्कीस लाख निन्यानवे हजार तीन सौ इकसठ और अनारक्षित वर्ग के दो करोड़ दो लाख इक्यानवे हजार छह सौ उन्यासी आबादी मौजूद है। इसके अलावा अगर हम जाति आधारित जनसंख्या की बात करें तो यादवों की आबादी सबसे ज्यादा चौदह दशमलव दो छह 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 परसेंट है, जबकि कुर्मी दो दशमलव आठ सात आठ पाँच परसेंट बताए गए हैं। वहीं ब्राह्मण तीन दशमलव छह पाँच सात पाँच परसेंट, बनिया दो दशमलव तीन एक पाँच पाँच परसेंट, भूमिहार दो दशमलव आठ छह आठ तीन परसेंट व कुशवाहा चार दशमलव दो एक दो शून्य परसेंट बताए गए हैं। एनओयू के नए कैंपस में इस दिन से शुरू होगा कामकाज। बिहार का इकलौता दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से चलने वाला नालंदा खुला विश्वविद्यालय यानी कि एनओयू के बड़गांव नालंदा स्थित नवनिर्मित नए कैंपस, जिसका निर्माण 10 एकड़ में किया गया है और जिसका उद्घाटन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पिछले ही महीने किया गया था, उसमें कामकाज की शुरुआत 9 अक्टूबर से होने वाली है। बता दें कि नैक की टीम आने वाली है, जिस वजह से विश्वविद्यालय को नए कैंपस में स्थानांतरित किया जा रहा है। यानी कि आगामी परीक्षा अब नवनिर्मित भवन में आयोजित की जाएगी। कुल सचिव के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार नैक से मान्यता मिलने के बाद नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। मालूम हो कि नए कैंपस में शिक्षक व विद्यार्थियों को सभी तरह की अत्याधुनिक सुविधाएं मिलेंगी। विद्यार्थियों के रहने के लिए 240 बेड का छात्रावास भी बनाया गया है और छात्रावास में रहने वाले विद्यार्थियों के लिए मेस की भी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं अतिथियों के रहने के लिए चार तल का गेस्ट हाउस भी बनाया गया है और इसके अलावा सौ लोगों की क्षमता वाला कॉन्फ्रेंस हॉल भी तैयार किया गया है। Patna University के व्हीलर सीनेट हाउस का अब ये होगा नया नाम। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना के 106 साल पूरा होने पर विश्वविद्यालय के ऐतिहासिक व्हीलर सीनेट हाउस के औपनिवेशिक नाम को बदलकर दिग्गज समाजवादी नेता जयप्रकाश नारायण के नाम पर जयप्रकाश नारायण अनुसंधान भवन रख दिया गया है। मालूम हो कि बीते दिन 106वीं वर्षगांठ के दौरान व्हीलर सीनेट हाउस में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें छात्रों को स्वर्ण पदक प्रदान करने के बाद विश्वविद्यालय के अधिकारी के द्वारा जानकारी दी गई कि अब व्हीलर सीनेट हाउस के नाम को बदलकर जयप्रकाश नारायण अनुसंधान भवन रख दिया गया है। इसके लिए व्हीलर सीनेट हाउस में एक नई पट्टिका भी लगाई गई है, जिसमें नाम बदलने को लेकर जानकारी दी गई है। बता दें कि इस पट्टिका में लिखा हुआ है कि पटना विश्वविद्यालय बिहार के राज्यपाल सह कुलाधिपति श्री राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर की मंजूरी के बाद तेरह सितंबर 2023 को व्हीलर सीनेट हाउस का नाम बदलकर जयप्रकाश नारायण अनुसंधान भवन कर दिया गया। के के पाठक पर बोले खान सर। इन दिनों बिहार के शिक्षा व्यवस्था में सुधार लाने के लिए बिहार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा कई फरमान जारी किए जा रहे हैं, जिसको लेकर एक वर्ग के बीच खुशी का माहौल है, तो वहीं दूसरी ओर एक वर्ग के लोग के के पाठक से नाराज दिख रहे हैं। इसी बीच अब के के पाठक को लेकर खान सर के द्वारा भी अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि के के पाठक आज जो कर रहे हैं, अगर लोग यह सोचते हैं कि इसका रिजल्ट तत्काल मिलने लगेगा तो यह संभव नहीं है। उनके काम का असर दस साल बाद दिखेगा। शिक्षा कोई धान की खेती नहीं है जिसका रिजल्ट एक साल में दिखने लगेगा कि पिछले साल फसल बेहतर हुआ था या खराब, इसमें समय लगेगा। उन्होंने कहा कि अभी शिक्षण सत्र चल रहा है, इसलिए ये कहना संभव नहीं है कि जो चल रहा वह सही नहीं है। सत्र खत्म होने के बाद ही पता चल सकेगा कि छात्रों को कितना फायदा हुआ है। उन्होंने कहा कि फिलहाल मैं अपने कोचिंग के छात्रों को पढ़ाकर खुश हूँ।
सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक मामले पर ईओयू ने शुरू की जांच। बीते दिन एक अक्टूबर को बिहार पुलिस में सिपाही भर्ती के लिए दो पालियों में परीक्षा आयोजित की गई थी, लेकिन अब यह बात सामने आ रही है कि इस परीक्षा का पेपर लीक हो गया था। वहीं अब इस मामले को लेकर एडीजी नैयर हसनैन के द्वारा खुद संज्ञान लिया गया है और साथ ही आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा भी जांच शुरू कर दी गई है। एडीजी के द्वारा एक प्रतिष्ठित अखबार दैनिक भास्कर से बातचीत करते हुए दी गई जानकारी के अनुसार ईओयू की टीम बिहार की राजधानी पटना और उत्तर बिहार के उन जिलों में जाँच करने गई है जहाँ से पेपर लीक के मामले सामने आए थे। उन्होंने कहा कि जांच में जो भी तथ्य और सबूत सामने आएंगे उसके आधार पर ही आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा आगे की कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा ईओयू के द्वारा उन रेंज के आईजी, डीआईजी और जिलों के एसपी से भी इस बारे में रिपोर्ट मांगी गई है। गया पहुंचेंगे पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री। बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने तीन दिवसीय दौरे को लेकर आज शाम बिहार के गया अपने विशेष चार्टर्ड विमान से पहुंचने वाले हैं, जहां वे चार अक्टूबर तक रहेंगे। बता दें इस बात की जानकारी बागेश्वर धाम सरकार के निजी सचिव उपेंद्र सिंह के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि बागेश्वर धाम के करीब सौ भक्त पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के निर्देशन में पिंडदान का कर्मकांड संपन्न करेंगे। बता दें कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री गया एयरपोर्ट से सीधे अपने प्रवासन स्थल पर पहुंचेंगे, जहां वे अपने अनुयायियों से मुलाकात करेंगे। मालूम हो कि मोक्ष व ज्ञान की धरती पर बाबा बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र शास्त्री पहली बार आने वाले हैं। ऐसे में उनके आगमन को लेकर यहां के लोग काफी उत्साहित हैं। मालूम हो कि बोधगया में इनका कोई सार्वजनिक कार्यक्रम नहीं है। बिहार के इस जिले में सबसे खराब ट्रैफिक। अमेरिका की रिसर्च संस्था National Bureau of Economic Research के द्वारा जारी की गई एक रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि बिहार के दो शहर ऐसे हैं जिनकी गिनती दुनिया के सबसे खराब ट्रैफिक व्यवस्था वाले 20 शहरों में की गई है। वहीं इसके अलावा इन 20 शहरों में आठ शहर भारत के हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार के जिन दो शहरों के नाम को दुनिया के सबसे खराब ट्रैफिक व्यवस्था वाले बीस शहरों में शामिल किया गया है, उनमें बिहार शरीफ ग्यारहवें स्थान पर है तो वहीं आरा सातवें स्थान पर। इसके अलावा भारत के सबसे खराब ट्रैफिक में भिवंडी, कोलकाता, मुंबई, आइजोल, बेंगलुरु और शिलोंग शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि National Bureau of Economic Research के द्वारा यह अध्ययन एक सौ बावन देशों के बारह सौ शहरों पर किया गया है। नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने पर तेजस्वी यादव का बयान। राज्य में पिछले कुछ दिनों से ऐसी खबर चल रही थी कि बिहार के मुख्यमंत्री राज्य के नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दे सकते हैं। वहीं अब इस पर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपना बयान दिया गया है। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि सभी बातों पर समय से निर्णय होगा, अभी नहीं। उन्होंने कहा कि इस मसले को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विचार करेंगे। बिहार के मुख्यमंत्री और महागठबंधन की सरकार सभी का ख्याल रखेगी। बता दें कि तेजस्वी यादव के द्वारा दिए गए इस बयान से नियोजित शिक्षकों के बीच घोर निराशा बनी हुई है। अब नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा पाने के लिए तेजस्वी यादव के कहे अनुसार और इंतजार करना होगा।
आरसीपी सिंह ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर बोला हमला। पिछले काफी दिनों से ऐसी खबरें आ रही हैं कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू में टूट आ रही है। इसी कड़ी में अब बीजेपी के नेता आरसीपी सिंह के द्वारा भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा गया है कि जिस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से उसके मंत्री का मुख्यमंत्री के सामने लड़ाई हो जाए तो पार्टी में कुछ बचा हुआ है। इस तरह की बात होती है तो पूरे के पूरे कार्यकर्ता नाराज हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि जेडीयू की स्थिति आने वाले समय में और भी खराब होगी। ये बढ़िया है, नीतीश बाबू ने कुकर्म किया है, आज अपने सामने सब कुछ देख लीजिए कि उनके आंखों के सामने क्या कुछ हो रहा है। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी उनके सामने बर्बाद हो रही है और वो चुपचाप देख रहे हैं। CM Nitish ने फिर लालू यादव से उनके आवास पर की मुलाकात। आज गांधी जयंती के कार्यक्रम से निकलकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सीधे राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए राबड़ी देवी के सरकारी आवास पर पहुंचे। बता दें कि इस दौरान दोनों नेताओं के बीच करीब 20 मिनट तक बातचीत हुई। वहीं अब इनकी मुलाकात से एक बार फिर से बिहार की राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार इस दौरान CM Nitish के साथ मंत्री विजय चौधरी भी मौजूद थे। मालूम हो कि इससे पहले अट्ठाईस सितंबर को राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने मुख्यमंत्री आवास एक अने मार्ग जाकर CM Nitish से मुलाकात की थी। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच करीब 30 मिनट तक मुलाकात हुई थी। अश्विनी चौबे ने इंडिया गठबंधन के नेताओं पर कसा तंज। आरजेडी सांसद मनोज झा की ओर से संसद में पढ़ी गई ठाकुर वाली कविता और अब्दुल बार सिद्दीकी द्वारा महिलाओं पर की गई टिप्पणी को लेकर केंद्रीय मंत्री सह बक्सर सांसद अश्विनी कुमार चौबे के द्वारा इंडिया गठबंधन पर जमकर भड़ास निकाला गया है। उन्होंने कहा कि जैसे ही चुनाव आते हैं इनकी जीभ फड़फड़ाने लगती है, ये ऊटपटांग गलत और गंदी बयानबाजी करने लगते हैं जो बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। इंडिया गठबंधन में शामिल नेताओं को देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। उन्होंने कहा कि विपक्ष के लोग सनातन और जातियों का द्वेष फैलाकर जातियों से जातियों को लड़वाने का काम करते हैं, इसलिए ऐसे लोगों से सावधानी बनाकर रखें। उन्होंने कहा कि नारियों का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान, सनातन का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। मुथैया मुरलीधरन ने बताई किन दो टीमों के बीच होगी विश्व कप 2023 की फाइनल। 5 अक्टूबर से विश्व कप 2023 की शुरुआत होने वाली है। ऐसे में इसको लेकर क्रिकेट प्रेमियों के बीच काफी उत्साह का माहौल बना हुआ है। इसी बीच अब श्रीलंका के महान ऑफ स्पिनर मुथैया मुरलीधरन के द्वारा भविष्यवाणी करते हुए बताया गया है कि किन दो दमदार टीमों के बीच विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला खेला जाएगा। बता दें कि मुथैया मुरलीधरन के अनुसार भारत आगामी मेगा टूर्नामेंट के खिताब का प्रबल दावेदार होगा। मालूम हो कि मुथैया मुरलीधरन के द्वारा लगाए गए अनुमान के अनुसार विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला भारत और पाकिस्तान के बीच खेला जा सकता है, लेकिन इससे पहले भारत और पाकिस्तान के बीच लीग चरण का मुकाबला 14 अक्टूबर को अहमदाबाद में खेला जाना है। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव पाँच चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ पाँच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह आठ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह दो रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन दो रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ।
नौ चार रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छह नौ रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गौरव तिलकई, खुशी शर्मा, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, भान प्रकाश मौर्य, अनवर करीम खान, मोहम्मद असगर कमाल, मोहम्मद फहीम, गोलू यादव तिलकई, राजकिशोर महतो, कुमार कौशल सिंह, रंगीला भान प्रकाश, बाबूलाल मरांडी, वेद प्रकाश सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला किन दो टीमों के बीच खेला जा सकता है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।